Good morning all of you. आज हम आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट question answer के बारे में बता रहे हैं। तो देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक मानव शरीर में अनैच्छिक मांसपेशियां कौन सी होती हैं? एक मानवीय शरीर में अनैच्छिक जो मांसपेशियां होती है वो कौन सी होती है? तो अनैच्छिक मांसपेशियां जो होती है वह हार्ट होती है, दिल, हार्ट की होती है। नेक्स्ट, हमारे शरीर में नमक की मात्रा कितनी होती है? हमारी बॉडी में नमक की कितनी मात्रा होती है? तो हमारी बॉडी में जो नमक की मात्रा होती है ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट होती है, ज़ीरो दशमलव चार प्रतिशत होती है। नेक्स्ट, शरीर के किस भाग में पित्त रस बाइल जूस का उत्पादन होता है? हमारी बॉडी के शरीर के किस भाग में बाइल जूस पित्तरस का उत्पादन होता है, पित्तरस स्रावित होता है? तो शरीर के जो है पित्तरस यकृत में स्रावित होता है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है। अगला है, हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? हमारी बॉडी में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? तो शरीर में लगभग छः सौ उनतालीस मांसपेशियां होती है, सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन मांसपेशियां होती हैं, लगभग छः सौ उनतालीस मांसपेशियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपालीय तंत्रिकाओं के कुल कितने जोड़े होते हैं? कपालीय तंत्रिकाओं के कुल कितने जोड़े होते हैं? तो कपालीय तंत्रिकाओं के कुल बारह जोड़े होते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है त्वचा, स्किन जिसे कहते हैं। सबसे बड़ा आर्गन होता है स्किन। शरीर में यूरिया का संश्लेषण होता है। शरीर में यूरिया का संश्लेषण किससे होता है? तो शरीर में यूरिया का संश्लेषण यकृत से होता है, लीवर से होता है। नेक्स्ट है, कौन सा पदार्थ लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? कौन सा पदार्थ लगाने से ब्लड का बहना, ब्लड का स्रावित होना रुक जाता है? तो सोडियम क्लोराइड, जिसे कहते हैं साधारण नमक, सोडियम क्लोराइड लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है। नेक्स्ट है, शरीर का सबसे मजबूत स्नायु कौन सा है? सब शरीर का सबसे मजबूत स्नायु कौन सा होता है? तो सब शरीर का जो सबसे मजबूत स्नायु होता है वह सोलियम होता है, सोलियम। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता? खेल खेलने के दौरान जो खिलाड़ी की मांसपेशियों में ग्लाइकोजन नामक तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी जो है खेल खेलते समय थ, नहीं थकता है, उसे थकान महसूस नहीं होता। नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है?
मानव मस्तिष्क जो है कितने ग्राम का होता है? तो मानव मस्तिष्क में महिला मस्तिष्क जो है का भार जो होता है वह 1350 ग्राम का होता है और पुरुष मस्तिष्क का जो भार होता है वह उनसे
एक गुना ज़्यादा होता।
है 1450 ग्राम का होता है। मनुष्य पुरुष मस्तिष्क का जो भार होता है वह 1450 ग्राम का होता है और महिला मस्तिष्क का जो भार होता है वह 1350 ग्राम का होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है नेत्रदान में नेत्रदाता की आंख का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? नेत्रदान के दौरान नेत्रदाता नेत्र देने वाले की आंख का कौन सा भाग जो है प्रत्यारोपित किया जाता है? तो वह है नेत्रदान के समय नेत्रदाता की आंख का कार्निया वाला भाग जो है प्रत्यारोपित किया जाता है, कार्निया। नेक्स्ट, कालाजार का संचार किससे होता है? कालाजार का संचार किसके कारण होता है? किसके कारण वह संचरित होता है कालाजार? तो सिकता मक्खी के कारण जो है कालाजार रोग का संचारित संचरित होता है सिकता मक्खी के द्वारा। नेक्स्ट नेक्स्ट है चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? चेचक के टीके का, वैक्सीन का आविष्कार किसने किया था? तो चेचक के टीके का चिकन पॉक्स जिसे कहते हैं, चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया था। टीके के वैक्सीन का आविष्कार जो है एडवर्ड जेनर ने किया था। नेक्स्ट, मीना माता रोग का कारण है। मीना माता रोग का क्या कारण है? तो मीना माता रोग का कारण है पारा। पारा जो है मीना माता रोग का प्रमुख कारण है। नेक्स्ट, पीत ज्वर संचारित किया जाता है। पीत ज्वर किसके द्वारा संचरित होता है? तो पीत ज्वर जो है एंडीज मच्छर द्वारा, एंडीज मच्छर के द्वारा संचरित होता है, फैलता है एंडीज मच्छर के द्वारा। पीलिया एक प्रतीक है। पीलिया किसका प्रतीक है? तो पीलिया एक यकृत की बीमारी का प्रतीक होता है। यकृत की, लीवर की जॉन्डिस जो है यकृत की बीमारी का प्रतीक होता है, लीवर की। नेक्स्ट, दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो दूध में कैसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। कैसीन नामक प्रोटीन दूध में पाया जाता है। काली मौत किसे कहते हैं? तो काली मौत जो है प्लेग को कहते हैं। प्लेग बीमारी को काली मौत कहते हैं। एड्स, ए I D S होता है। एड्स क्या होता है? तो ये एड्स जो है विषाणु से होता है, विषाणु से होता है, विषाणु के कारण होता है। Next, heart attack, H E A R T A double T A C K attack किस कारण से होता है? हार्ट अटैक किस कारण से होता है? हार्ट अटैक का कारण क्या होता है? तो हार्ट अटैक का कारण होता है हृदय में ब्लड की आपूर्ति का रुक जाना। हृदय में, हार्ट में, हृदय में ब्लड की, रक्त की आपूर्ति का रुक जाना हार्ट अटैक का प्रमुख कारण होता है। नेक्स्ट, बीएमडी परीक्षण का पूर्व रूप क्या है? बीएमडी परीक्षण क्या होता है या बीएमडी परीक्षण का पूर्व रूप क्या है? तो बीएमडी परीक्षण का रूप होता है bone bone mineral density. BMD जो परीक्षण किया जाता है वह हड्डियों की मजबूती के लिए, मजबूती की जांच करने के लिए किया जाता है, जिसे कहते हैं bone mineral density. Next next है, ऐसी कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि है जो पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? ऐसी कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि हो, है जो पीयूष ग्रंथि की पिट्यूटरी ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? तो वह है परावटु ग्रंथि। परावटु ग्रंथि। हृदय में रक्त का संचरण करने वाली धमनियां क्या कहलाती हैं? तो हृदय में रक्त का संचरण करने वाली धमनियां जो है हृदयी धमनियां कहलाती हैं, हृदय धमनियां कहलाती हैं। रक्त का संचरण करने वाली धमनियां क्या कहलाती हैं? तो हृदय में रक्त का संचरण करने वाली धमनियां हृदय धमनियां कहलाती हैं।
हाँ, बिल्कुल मरमैना।
Thank you. I love you.
असल में यही मेरा ज़िंदगी बदल दी।